न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ संदीप पांडे जी हैं जो एक एक्टिविस्ट हैं और मेगसेसे अवार्ड विनर हैं। आ, कुछ ही दिन पहले उन्होंने एक कश्मीर के मुद्दे पे प्रोटेस्ट निकालना चाहा था लखनऊ में और उसे रोक दिया गया। संदीप जी, क्या हुआ था जिसकी वजह से क्या आप अरेस्ट हो गए थे? क्या हुआ था? पुलिस का रवैया कैसा था यूपी में?
पहले नमस्कार आपको और आपके दर्शकों को। देखिए, हमने 11 तारीख को वहाँ तय किया था कि हम एक घंटे का एक मोमबत्ती प्रदर्शन करेंगे, लेकिन पुलिस ने पहले हमसे कहा कि भाई कल बकरीद है, आप इसको थोड़ा सा टाल दीजिए, दो दिन इधर मत कीजिए। तो हमने फिर 16 को तय किया, स्वतंत्रता दिवस के बाद। आ, लेकिन ग्यारह को भी और 16 को भी हमारे और हमारे मित्र एडवोकेट मोहम्मद शोएब, जो इस कार्यक्रम के सह आयोजक थे, हम लोगों के घर के बाहर पुलिस लगा दी गई और प्रशासन ये नहीं चाहता था कि हम घर से निकलें और वो मोमबत्ती प्रदर्शन करें। यहाँ तक तो बात समझ में आती है, लेकिन उसके अगले दिन सत्रह को अयोध्या में प्रोफेसर राम पुनियानी को लेके मैं जा रहा था। दो दिन का वहाँ एक सांप्रदायिक सद्भावना पे एक शिविर था एक राम जानकी मंदिर के अंदर, वहाँ भी हमें नहीं जाने दिया गया। फैज़ाबाद की पुलिस हमारे घर से ही पीछे पीछे लगी थी और एक टोल बूथ पे रोक के हम लोगों को वापस कर दिया गया। और जब मैं 19 अगस्त को वहाँ गया प्रेस वार्ता करने के लिए, ये बताने के लिए, क्योंकि पुलिस हमसे कह रही थी कि ये अनुच्छेद 370 और 35 से हटाने के बाद देश का माहौल थोड़ा संवेदनशील हो गया है, इसलिए आपका कार्यक्रम हम नहीं होने दे सकते। तो हम ये बताने गए थे कि भाई हमारा कश्मीर के से कोई उसका लेना देना नहीं था उस कार्यक्रम का, और हम तो अयोध्या में एक सर्वधर्म सद्भाव केंद्र बनाना चाहते हैं जिसमें सभी धर्मों को मानने वाले का स्वागत हो। जब ये बताने के लिए मैं पहुंचा प्रेस वार्ता के माध्यम से, तो फिर पुलिस ने हमको तीन जीपों में बैठा के और लखनऊ के आधे रास्ते पे लाके छोड़ दिया ताकि हम प्रेस वार्ता न कर पाएँ वहाँ पे। और अभी हम लोगों को पांचों जो ट्रस्टी हैं सर्वधर्म सद्भाव ट्रस्ट के, जिसमें वहाँ के मंदिर के महंत हैं आचार्य जुगल किशोर शास्त्री, मैं हूँ, मेरे मित्र फैज़ल खान हैं जो खुदाई खिदमतगार के प्रमुख हैं, और एक एक बिहार के दलित साहित्यकार हैं हरि नारायण ठाकुर जी, और एक बिहार की ट्रांसजेंडर हैं रेशमा। हम पांचों को नोटिस दिया गया है कि आप अयोध्या में आके इस ट्रस्ट का बैंक अकाउंट नहीं खोल सकते, नहीं तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी।
तो इस तरह की पाबंदी हम लोगों के ऊपर लगाई जा रही है और सरकार ये नहीं चाहती कि कोई भी उससे अलग राय रखने वाला कश्मीर के मुद्दे पे या अयोध्या में राम मंदिर के मुद्दे पे वो अपनी बात कहीं कहे।
देखिए, जब माइनॉरिटी का इशू आता है तो उसे ख़ास तौर से एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस को मिला के इसमें वो उसे संवेदनशील कहती है।
जी जी
तो ये संवेदनशीलता आपने कई बार देखी होगी अपने काम में, तो इसका मतलब क्या है एक्चुअली?
<laughs> जी।
इसको अगर हम अनपैक करें तो क्या कहने का मतलब क्या है कि हम माइनॉरिटी के सपोर्ट का कोई प्रोजेक्ट ना करें, इसका मतलब क्या होता है?
जी, यही बात मुझे समझ में नहीं आती, बल्कि मैंने पुलिस वालों से कहा कि जितनी कड़ाई आप हमें रोकने के लिए कर रहे हैं कि हम अयोध्या में अपना दो दिन का मंदिर के अंदर, जिसमें 40-50 लोग आने वाले थे पूरे देश भर से, हम वहाँ पे शिविर न कर पाएँ, हम वहाँ प्रेस कॉन्फ्रेंस न कर पाएँ, आप हमें अयोध्या जाने नहीं दे रहे हैं बैंक अकाउंट खोलने के लिए। इतनी कड़ाई अगर आपने उन लोगों के ऊपर की होती जिन्होंने आके उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद गिरा दी, तो देश में आतंकवाद की नाम की समस्या नहीं होती, क्योंकि देश में आतंकवादी घटनाएँ जो बम्बई के श्रृंखलाबद्ध बम धमाके से शुरू हुए, वो बाबरी मस्जिद के गिरने के बाद उसकी प्रतिक्रिया में शुरू हुए। तो इतनी कड़ाई अगर उन लोगों पे की गई होती जिन्होंने इस देश का सांप्रदायिक माहौल ख़राब किया है, तो आज हमें ये सब करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, जो हमें सांप्रदायिक सद्भावना के शिविर और अयोध्या में सर्वधर्म सद्भाव केंद्र बनाने की ज़रूरत पड़ रही है।
मेरे को याद है आपने 2005 या 2006 में एक यात्रा निकाली थी।
जी जी।
हाँ, उस उस समय माहौल कैसा था? क्योंकि अयोध्या के बाद, मतलब बाबरी मस्जिद के गिर जाने के बाद से जो माहौल बना है देश में, उसमें कड़ी सुरक्षा और हर हर तरह का नियंत्रण जो हम पे नया नया आया है, जिन्होंने उससे पहले का समय देखा है उन्होंने देखा है कि पहले ये नहीं था कि हर जगह चेकिंग है।
जी। जी। <laughs> जी।
तो 2006 उस चेकिंग के ज़माने का ही एक हिस्सा था, पर तब में और अब में क्या फ़र्क है?
नहीं, 2002 में भी हम लोगों ने एक यात्रा निकाली थी चित्रकूट से अयोध्या की, 500 किलोमीटर की, गुजरात में जो नरसंहार हुआ था उसके बाद जून के महीने में। और वो इसलिए निकाली थी क्योंकि उस समय जो विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष थे अशोक सिंघल, वो कह रहे थे 2002 में जो गुजरात में हुआ उसके बाद कि गुजरात तो एक प्रयोगशाला है, हम पूरे देश को गुजरात बना देंगे। तो हम लोग ये कह रहे थे कि उत्तर प्रदेश को हम गुजरात नहीं बनने देंगे, और वो सांप्रदायिक सद्भावना के लिए यात्रा निकाली गई थी। यात्रा तो हमने चित्रकूट से फैज़ाबाद तक कर ली। हमारा फैज़ाबाद के बाद जो अंतिम पड़ाव था अयोध्या, वहाँ हमें नहीं जाने दिया गया।
लेकिन उतनी कड़ाई नहीं थी जैसी कि कड़ाई आज बरती जा रही है। और जो पाकिस्तान की यात्रा का ज़िक्र आप कर रही हैं, वो असल में इसलिए निकालनी पड़ी थी क्योंकि ये चित्रकूट से अयोध्या यात्रा के पहले 1999 में हमने पोखरन से सारनाथ की एक परमाणु निशस्त्रीकरण के लिए एक पदयात्रा निकाली थी। वो मेरी अभी तक की सबसे लंबी पदयात्रा रही है। उस पदयात्रा को तीन जगह रोका गया था, पोखरन, रामदेवरा और फलौदी। उसके कुछ दृश्य आपको आनंद पटवर्धन की फ़िल्म अमन और जंग में मिलेंगे देखने को। तो जो लोग हमारा रास्ता रोक रहे थे, वो ये कह रहे थे कि आप हिंदुस्तान में तो इस तरह की पदयात्रा निकाल सकते हैं, लेकिन क्या आप पाकिस्तान में जाके ये कह सकते हैं कि परमाणु बम नहीं बनने चाहिए वहाँ की सरकार से? तब हमें ये समझ में आया कि जो हिंदुस्तान ने अपना परमाणु बम बनाया है वो पाकिस्तान के लिए बनाया है, पाकिस्तान ने हमारे लिए बनाया है। तो ये दोनों देशों के बीच में एक संयुक्त अभियान चलना चाहिए कि दोनों ही देश अपने परमाणु बम ख़त्म करें। इस दृष्टि से 2005 में हमने दिल्ली से मुल्तान की एक यात्रा तय की और उसमें सूफ़ी संतों के संदेश को हमने एक साझा आधार बनाया था क्योंकि वो दोनों देशों में माने जाते हैं। और यात्रा हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह दिल्ली से शुरू हुई थी और मुल्तान में बहाउद्दीन ज़करिया की मज़ार पे ख़त्म हुई। अब मुख्य बात यह है कि बहाउद्दीन ज़करिया के मज़ार के जो सज्जादा नशी हैं वो इस समय पाकिस्तान के जो विदेश मंत्री हैं शाह महमूद कुरैशी वो हैं। तब वो राजनीति में नहीं थे।
जी।
और हमारी यात्रा जब वहाँ पहुँची तो वहाँ मज़ार में जो सज्जन रोज़ दुआ पढ़ते थे उन्होंने दुआ पढ़नी शुरू की और इस तरह से शुरू की कि इस्लाम की बरकत के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए। तो शाह महमूद कुरैशी ने उनको रोका। उन्होंने कहा आज आप रहने दीजिए, आज मुझे पढ़ने दीजिए। और फिर उन्होंने जो दुआ पढ़ी वो इस तरह से शुरू की कि हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच में दोस्ती और अमन के लिए, और फिर आगे जो भी उनको कहना था उन्होंने कहा। उसके बाद उनके घर पे एक जनसभा हुई और उस जनसभा में जब हम लोग पाकिस्तान जाते हैं, मैं तो दस बार गया हूँ, हमारे जो दोस्त हैं उधर वो ये कहते हैं तुम सारी बातें कह देना, बस ये मत कहना कि हिंदुस्तान पाकिस्तान फिर से एक हो सकते हैं। क्योंकि उनका कहना था कि आप हिंदुस्तान में तो ये बात कह सकते हैं, लेकिन यहाँ आप कहेंगे तो ऐसा माना जाएगा कि आप पाकिस्तान की पहचान को ख़त्म करके आप उसे दोबारा हिंदुस्तान में मिलाना चाह रहे हैं और हमारी पहचान ही बंटवारे के आधार पे है।
तो आप ये कहिए कि दोनों दोस्त, दोनों देशों के बीच में दोस्ती हो, सीमा से सेनाएँ हट जाएँ, हम अपने हथियार ख़त्म कर दें, आने जाने का रास्ता खुल जाए, ये सारी बातें कह दीजिए, लेकिन ये मत कहिएगा कि पाकिस्तान हिंदुस्तान एक हो जाए।
अमन और शांति। जी। जी।
लेकिन उस दिन का माहौल ऐसा था, बहाउद्दीन ज़कारिया की मज़ार में पैर रखने को जगह नहीं थी, खचाखच भरा हुआ था। और जब वो जनसभा हुई, जहाँ वो भीड़ इकट्ठी हुई दोबारा, तो शाह महमूद कुरैशी ने, इस समय के पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने ये कह दिया कि एक दिन ज़रूर ऐसा आएगा जब हिंदुस्तान पाकिस्तान दोनों जर्मनियों की तरह एक हो जाएंगे। तो इस समय जो पाकिस्तान में नेतृत्व है, इमरान खान ने करतारपुर साहिब का गलियारा खोला है, कश्मीर में शारदा पीठ के लिए भी वो गलियारा खोलने को तैयार हैं हिंदू धर्मावलंबियों के लिए। और ये पहली बार हो रहा है कि पाकिस्तान दोस्ती के लिए बातचीत करना चाह रहा है और हिंदुस्तान बातचीत नहीं कर रहा है। अभी तक के इतिहास में चारों हमले पाकिस्तान की तरफ से हुए हैं। पाकिस्तान ज़्यादा आक्रामक रहा है। ये बात ज़रूर है कि परमाणु बम की होड़ हमने शुरू की, पहले हमने बनाया फिर उन्होंने बनाया। हमारा तो पहला परीक्षण चौहत्तर में इंदिरा गांधी ने कर लिया था, उसमें हम उनसे आगे थे। लेकिन परमाणु बम बनाने के बाद दोनों दोनों देशों की स्थिति ऐसी है कि अगर युद्ध हो गया और गलती से परमाणु बम अगर चल गया तो वो लड़ाई फिर महाभारत जैसी होगी, जिसमें लड़ाई के अंत में सिर्फ शासक बचेंगे, प्रजा कोई नहीं बचेगी। और इनको सोचना चाहिए कि फिर ये राज किस पे करेंगे, चाहे वो हिंदुस्तान के नेता हो या पाकिस्तान के हुक्मरान हो। तो इस समय जो कश्मीर को लेके विवाद खड़ा हुआ है, उसमें मनमोहन सिंह के समय में बहुत अच्छी बात उन्होंने कही थी कि मैं कश्मीर को बॉर्डरलेस बनाना चाहता हूँ, यानी कि कश्मीर के अंदर जो एक लाइन ऑफ कंट्रोल है, क्योंकि हिंदुस्तान पाकिस्तान कश्मीर पे दावा करते हैं, लेकिन कोई ये नहीं सोचता कि कश्मीरी क्या चाहते हैं। और इस समय जो पूरा माहौल है देश में, वो न सिर्फ कश्मीर के लिए खतरा है, वहाँ के लोगों के तो सारे अधिकारों का हनन हो ही गया है, लेकिन हमारे जैसे लोग भी जो कश्मीर के बाहर हैं, वो अगर कश्मीर के समर्थन में कुछ बोलना चाहते हैं, वहाँ के लोगों के समर्थन में, कश्मीर के लोगों के लोकतांत्रिक अधिकारों के समर्थन में, या कश्मीर ही छोड़िए, अयोध्या में भी आप राम मंदिर के अलावा कोई बात करना चाहें, जैसे हम लोग करना चाह रहे हैं, हम उसको ये नहीं कह रहे हैं कि आप मत बनाइए, भाई जिनको बनाना है वो बनाए, लेकिन हम भी अपना बनाना चाहते हैं सर्वधर्म सद्भाव केंद्र। तो सरकार से अलग और ख़ास करके जो शासक दल है उससे अलग कोई बात कहने पे उसी तरह से रोक लगाई जा रही है जिस तरह की रोक जम्मू-कश्मीर में काफ़ी पहले से लगी हुई थी। तो ये देश के लिए बहुत ख़तरनाक हो रहा है कि मौलिक हमारे संवैधानिक अधिकार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, संगठन बनाने की स्वतंत्रता, बैठक करने की स्वतंत्रता, इस तरह के अधिकार अब छीने जा रहे हैं।
छीने जा रहे हैं। एक बात बताएँ, जब हम प्रोटेस्ट करते हैं कोई, तो हम चाहते हैं कि लोग उसके साथ जुड़े, हमारा मैसेज पहुंचे, तो कहीं ना कहीं फिर लोग कहते हैं एक नई भाषा चाहिए या शायद एक नई परिभाषा चाहिए कि आखिर हम अधिकार किस भाषा में मांगे, किस तरह से मांगे।
जी। <laughs> जी जी। हम्म हम्म। जी।
तो ये एक्टिविस्ट होते हुए आप सोचते होंगे कई बार कि क्या हमारा स्टाइल बदलना चाहिए, क्या रुख कहाँ क्या करें ताकि यूथ अट्रैक्ट हो।
जी जी जी।
तो इसके बारे में थोड़ा बात करिए। और दूसरा कि पॉलिटिक्स और एक्टिविज्म के बीच का कनेक्शन ज़रा एक्सप्लेन करिए कि कई बार जो एक्टिविस्ट कहते हैं उसे कहा जाता है कि ये तो पॉलिटिकल बात है।
<laughs> जी जी जी। देखिए, जो सही अर्थों में एक्टिविस्ट है, यानी कि जो समाज को बदलने की कोशिश कर रहा है, आ, मतलब वो सिर्फ एक एनजीओ बना के चैरिटेबल काम नहीं कर रहा है, अगर वो वाकई में समाज को बदलने की कोशिश कर रहा है तो समाज तो राजनीति से संचालित होता है।
जी।
और आ, ये सारे मुद्दे आपस में जुड़े हुए हैं, सामाजिक हो, आर्थिक हो, राजनीतिक हो, तो आपको दूसरों पहल दूसरे पहलुओं पे भी बात करनी पड़ेगी पड़ेगी भले ही आप उसके लिए कुछ कर ना पाएँ। जैसे हमें मालूम है कि हम कश्मीर के लिए कुछ नहीं कर सकते। मैं एक छोटी सी पार्टी से भी जुड़ा हुआ हूँ, सोशलिस्ट पार्टी इंडिया, लेकिन हमें मालूम है कि हमारी पार्टी कोई निकट भविष्य में ऐसे कहीं सत्ता में नहीं आने वाली है कि हम लोगों के लिए कोई निर्णय ले पाएंगे। लेकिन फिर भी ये हम अपना कर्तव्य समझते हैं कि हम जो सही बात है उसको कहें, भले ही उसके लिए हमें कुछ खतरा उठाना पड़े। एक तो बात यह है। दूसरा, जो आपने प्रदर्शन की बात की और कैसे उसमें लोगों को जोड़ा जाए, तो तो मेरे अनुभव में तो ये आया है कि ये बहुत कृत्रिम तरीके से हम नहीं कर सकते। और कुछ ऐतिहासिक क्षण ऐसे आते हैं जब मूवमेंट खड़े हो जाते हैं और लोगों ने कल्पना भी नहीं की होती है और ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो बहुत आश्चर्यजनक लगती हैं। जैसे जयप्रकाश नारायण एक नाम है जो जिन्होंने इस देश के आज़ादी के आंदोलन में बहुत बड़ी भूमिका निभाई, क्योंकि जब 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में गांधी, नेहरू, पटेल, अबुल कलाम आज़ाद वगैरह जो बड़े नेता थे सब गिरफ्तार हो गए थे। तो जयप्रकाश नारायण और राम मनोहर लोहिया जैसे कुछ नौजवान नेताओं ने उस आंदोलन की बागडोर संभाली और फिर आ, उनकी एक, चूँकि वो सोशलिस्ट पार्टी में थे इसलिए कभी सत्ता में नहीं रहे, हालांकि नेहरू ने उनको आमंत्रित किया था उप प्रधानमंत्री बनने के लिए, जो उन्होंने बात ठुकरा दी थी। और वो तो बूढ़े हो गए थे लगभग, सेवानिवृत्ति वाली स्थिति में थे, जब गुजरात के एक इंजीनियरिंग कॉलेज में मेस का बिल बढ़ गया, फीस बढ़ गई और छात्रों ने आंदोलन किया और वो आंदोलन धीरे धीरे भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन बन गया और उसकी मांग ये हो गई कि वहाँ की सरकार इस्तीफ़ा दे और चिमन भाई पटेल की सरकार को इस्तीफ़ा देना पड़ा। जेपी ने दौरा किया गुजरात का और वो आंदोलन उन्होंने बिहार में फैला दिया और देखते देखते वो पूरे देश का आंदोलन बन गया और जेपी के नेतृत्व में इंदिरा गांधी की सरकार वो हिल ही नहीं गई बल्कि चुनाव में हार भी गई इमरजेंसी के बाद।
हिल गई जी। जी। जी।
किसी ने सोचा नहीं था कि एक बूढ़ा आदमी रिटायरमेंट से निकल के और इंदिरा गांधी जैसी ताकतवर ताकतवर महिला को उसकी सत्ता को ख़त्म कर सकता है।
जी। अच्छा, फिर उत्तर प्रदेश की तरफ फिर देखते हैं एक बार कि योगी जी की जो सरकार है उसमें आजकल कितना लचीलापन आया है? क्या मतलब सरकार चला के कुछ एक्सपीरियंस लेके योगी जी को लगा है कि हम थोड़ी ढील दे सकते हैं अलग तरह के पॉलिटिकल एक्सप्रेशन को, या उतना ही?
नहीं, मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी का जो एक चरित्र है वो बाकी पार्टियों से थोड़ा अलग है। उनकी एक विचारधारा है, उसके हिसाब से अगर वो एक बार निर्णय ले लेते हैं तो वो अपना निर्णय आसानी से बदलते नहीं हैं। तो योगी आदित्यनाथ ने आते ही आते एक एनकाउंटर की एक नीति शुरू की। उन्होंने कहा कि हम गोली का जवाब गोली से देंगे, जबकि ये बात असंवैधानिक है। आप एनकाउंटर में ज़रूर गोली चला सकते हैं, लेकिन ये इस देश की हकीकत है कि ज़्यादातर एनकाउंटर फर्जी होते हैं। तो आप किसी अपराधी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर सकते हैं, आप उसके खिलाफ मुकदमा चला सकते हैं न्यायालय में और उसको न्यायालय से सज़ा दिलवा सकते हैं, लेकिन आप खूंखार से खूंखार अपराधी के ऊपर भी गोली चला के उसको मार नहीं सकते।
जी।
तो इस तरह की जो नीति रही, और दूसरी तरफ जो हिंदुत्व की राजनीति है जिसमें कि हिंदुत्ववादियों को छूट मिल गई कि वो आ, पीट पीट पे पीट पीट के किसी को मार डालें, सिर्फ इस शक पे कि उसने गाय का मांस खाया या वो गाय को ले जा रहा है, तो आप शक पे कि वो गाय को बेचने के लिए, काटने के लिए ले जा रहा है, इसलिए आप उसको मार डालें। ज़बरदस्ती दलित मोहल्लों से, मुस्लिम मोहल्लों से महाराणा प्रताप की जयंती के जुलूस निकालने के प्रयास, जिसमें राघव लखनपाल शर्मा नामक सांसद ने पुलिस अधीक्षक के घर पे हमला कर दिया।
जी।
और वो बात दो दिन के बाद उसकी खबर भी दब गई। हमारे जैसे मानवाधिकार कार्यकर्ताओं से अक्सर पूछा जाता है कि आप वो जो आतंकवाद के नाम पे या नक्सलवाद के नाम पे जो लोग पकड़े जाते हैं, आप उनके मानवाधिकार की बात करते हैं, जबकि उसमें से कई लोग निर्दोष होते हैं। हमने कितने केस ऐसे देखे हैं कि आतंकवाद के नाम पे आपने किसी को पकड़ा, उसके खिलाफ मुकदमा चला, कोई सबूत ही नहीं है, फिर वो रिहा होता है। हमारे मित्र हैं सोशलिस्ट पार्टी में, हाँ, एडवोकेट मोहम्मद शोएब, रिहाई मंच के अध्यक्ष, जिन्होंने चौदह ऐसे नौजवानों को कोर्ट से बरी करवाया है जो आतंकवाद के मामलों में जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगे थे। हम लोग बात करते हैं, जिसका भी मानवाधिकार हनन हो उसकी हम बात करते हैं। प्रोफेसर जी डी अग्रवाल हरिद्वार में गंगा को बचाने के लिए जब अनशन पे बैठे थे, 112 दिन अनशन करने के बाद उनका देहांत हो गया और इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने गंगा के मुद्दे पे एक साधु जो अनशन कर रहा था उसकी जान नहीं बचाई। लेकिन मैं दो बार गया क्योंकि आ, मैं उनको जानता था और मुझे लग रहा था कि इस आदमी की बात नहीं सुनी जा रही है, इसका मानवाधिकार हनन हो रहा है। हम लोग उनके साथ खड़े हुए, उनके लिए मैंने एक पदयात्रा निकाली उनके जाने के बाद, क्योंकि उसके बाद एक दूसरे साधु अनशन पे बैठ गए थे। तो जहाँ भी दिखता है हम लोग उसके पक्ष में खड़े होते हैं, चाहे वो सैनिक हो। पिछले आ, साल मैंने अहमदाबाद से नडा बेट एक यात्रा निकाली जिसमें एक मांग ये थी कि जैसे भारत और चीन के बीच में एक सम, एक एक समझौता है कि हमारे सैनिक एक दूसरे के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद से एक भी भारतीय या एक भी चीनी चीनी सैनिक की जान नहीं गई है गोलीबारी में। वो कुश्ती लड़ लेते हैं, पत्थर चला लेते हैं, धक्का मुक्की कर लेते हैं, लेकिन गोली नहीं चलाते। हमारा कहना था इसी तरह से भारत और पाकिस्तान के बीच में भी एक समझौता होना चाहिए कि हमारे सैनिक एक दूसरे के ऊपर गोली नहीं चलाएंगे। आतंकवादियों से आप निपटें, कानून व्यवस्था के तहत आप उनसे ज़रूर निपटें, उसमें आपको जो भी करना है करें, लेकिन सैनिक एक दूसरे के ऊपर गोली ना चलाएं। और आपको मैं बता दूं एक मज़ेदार बात कि उस यात्रा का समर्थन करने narendra modi की पत्नी श्रीमती यशोदा बहन आई और आधे घंटे हमारे साथ रहीं और उन्होंने कहा ये बात बिल्कुल सही है कि भारत और पाकिस्तान के बीच शांति होनी चाहिए, दोस्ती होनी चाहिए, ताकि हमारे सैनिकों की जान ना जाए।
जी।
तो हम तो उनके अधिकारों की भी बात करते हैं, लेकिन पुलिस वाले की हत्या करके और हत्यारों को फूल की माला पहनाई जाए, इस चीज़ को कैसे बर्दाश्त किया जा सकता है? और ये योगी आदित्यनाथ की सरकार के अंदर हो रहा है। तो तमाम अराजक तत्वों को जो छूट मिली हुई है कि वो किसी को भी मार दें, चाहे वो पुलिस वाला हो, और मारने वालों को माला पहनाई जाए या अखलाक के मारने वाला एक जो आरोपी था जब वो जेल में मर गया तो उसकी लाश को तिरंगे में लपेटा गया। इस तरह की जो अराजकता देश में फैली है, ये हमने पहले नहीं देखी किसी सरकार में।
जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
ये रही बातचीत हमारी संदीप पांडे जी के साथ। न्यूज़ क्लिक के साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया।